सबसे पहले आप लोग ये मैसेज पढ़ना, क्योंकि इस चिकन का ये रिव्यू है, मुझे मिला था जो कि मैंने चिकन ही बनाया था। था मेरे घर तो बनता नहीं, पर मैं अपने बहन के घर बनाई थी क्योंकि वहाँ पार्टी था तो मैंने बनाया था। तो वहाँ के लोगों ने मुझे ये रिव्यू दिया था, इसलिए मैंने पहले ही आपको स्क्रीनशॉट निकाल के व्हाट्सअप का मैसेज मैंने दिखा लिया, पढ़ के फिर आप बताइएगा कि कैसी रिव्यू है। तो ये रेसिपी कैसी होने वाली है। मैंने चिकन लिया, धो के अच्छे से छान के दही डाल दिया इसमें, लेकिन मैं अभी यहाँ इतना नहीं बता सकती, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, वहाँ से देख लेना, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी और इतना आप बना नहीं सकते घर में, तो मैं सबसे अच्छा रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी पूरी 500 ग्राम चिकन के हिसाब से मेजरमेंट, तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखना तो सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लोगों के लिए था, तो ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में टोटल यहाँ लगभग साढ़े चार सौ के जी ये था चिकन। ये जो बना रही हूँ, पर मैं बना रही हूँ चिकन टिक्का, चिकन टिक्का बना रही हूँ, बहुत टेस्टी लगती है। पर चिकन टिक्का एक फ्राई होती है, एक चिकन टिक्का होती है चिकन टिक्का ग्रेवी। तो पहले इसकी टिक्का बनाएंगे, फिर इसकी ग्रेवी बनाएंगे। तो मैं क्या कर रही हूँ ना, देखिए इसमें सारे मसाले डालूंगी, दही डालूंगी, तेल डालूंगी, जो जो पड़ेगा मैं सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप वहाँ से देख लेना। पर अगर आपको और टेस्टी चाहिए तो घर की गरम मसाला इस्तेमाल करना, मैं ये बोलूँगी, तब जाके देखना। और हाँ, मैं यहाँ कलर डालूँगी ऑरेंज रेड कलर, और यहाँ मैंने विनेगर डाला है। टोटल मैं बता रही हूँ, बार बार मैं वहाँ लिख दूँगी, आप देख लेना। अगर आपको होटल से भी बेस्ट खाना है तो, क्योंकि मैसेज में भी लिखा है कि के से भी बेस्ट है ये। तो देखिए इतनी अच्छी बनी थी और बनेगी आपकी भी, पर आपको पूरी वीडियो आखिरी तक देखना है कि चिकन टिक्का कैसे बनने वाली। ये वाली मतलब चिकन सबसे टेस्टी होती है और मेरी फेवरेट है, और मैं भी कहीं बहन के घर जाऊँ तो उन लोग की यही डिमांड होती कि यही चिकन बनेगी। कसूरी मेथी में तुरंत फ्रेश यहाँ भुनी थी, यानी गरम करी थी, वो भी डाल दी थी। गरम मसाला, कलर डाली, ऑरेंज रेड कलर डालेंगे। मैं बोलूँगी अगर आपको कलर डालना है, जैसे पार्टी करना है घर में ना, तो ऑरेंज रेड कलर डालना तो सबसे बेस्ट रहेगी। अगर घर में नहीं डालना कलर तो चलेगा, लेकिन तो कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालना वो सही रहता है। टोटल डाल के मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। कम से कम, कम से कम इसे एक घंटा रेस्ट चाहिए चिकन को, कम से कम, और ज़्यादा हो तो चलेगा, चार से पाँच घंटा चलेगा। उससे ज़्यादा भी टाइम हो अगर रखने का, कोई इमरजेंसी आ गई, चाहे ज़्यादा मेहमान है तो ये सब काम पहले करना है, तो चार पाँच घंटा ज़्यादा चाहिए उससे, तो फ्रिज में इसे करके ढक्कन से ढक के फ्रिज में रख सकते हैं, कोई इसको नुकसान नहीं होगा। और उसके बाद ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो पूरा मसाला में डाल दी, विनेगर डाल दी, दही डाल दी, कलर डाल दी, तेल डाल दी, कसूरी मेथी डाल दी, और सबको डाल के हम मिक्स करेंगे। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो उसके बदले आप नींबू डाल देना, तो उसमें टेस्ट अच्छी आती। पर एक बार ये चिकन ज़रूर बनाना, मैं हाफ क्वांटिटी बता दूंगी वहाँ पे, यानी कि 500 ग्राम की क्वांटिटी के हिसाब से मैं मेजरमेंट में लिख दूंगी, आप वहाँ जाके देख लेना तो सबसे परफेक्ट रहता है। क्योंकि किसी भी फैमिली में चार पांच लोगों के लिए 500 ग्राम से ज़्यादा चिकन तो बनता नहीं। यहाँ मैंने ऑरेंज रेड कलर डाला।
और ये देखिए, क्योंकि उन लोगों के घर कलर नहीं मिलता तो मैं अपने घर से कलर भी लेके गई थी कि कलर नहीं मिलता, बाकी सब तो मिल जाता, कलर नहीं मिलता। और मसाले मेरी खुद की होती है, गरम मसाला जो होती है वो मेरी खुद की पर्सनल होती है, मैं कहीं से ख़रीदती नहीं हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, इतने अच्छे से मिक्स करना है कम से कम दो से तीन मिनट कि पूरी चिकन में मसाले लग जाए। मैं बोलूँगी कि अगर दही डालना हो ना तो एक दिन पहले का घर का फ्रेश दही डालो, नहीं तो मार्केट से लाओ। पानी वाला दही बिल्कुल मत डालना चिकन में। कुछ लोग क्या करते हैं ना, काम चलाने के हिसाब से बनाते हैं, तो आपका चिकन या रेसिपी भी काम चलाने के हिसाब से ही बनता है। यहाँ मैं अब धीरे धीरे करके फ्राई करूँगी। तो देखिए पूरी कैमरा में नहीं आई, ये हो गई थी लगभग मेरे को एक डेढ़ घंटे के बाद मैं यहाँ फ्राई कर रही हूँ। तो एक डेढ़ घंटे के बाद मैं यहाँ तेल डाल दी और उसमें धीरे धीरे फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैं थोड़ा थोड़ा करके फ्राई थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करूँगी। और उनके मेहमानों का डिमांड था कि तला हुआ खाएंगे आधा और आधा ग्रेवी में। तो मैंने आधा यहाँ तल के ग्रेवी बनाई और आधा बाद में उनके मेहमान आए तो फिर से तल के उन लोग को पहले दिया गया। उसके बाद वो लोग ग्रेवी के साथ चिकन खाए थे, ग्रेवी चिकन खाए थे, बिरयानी खाए थे उसके बाद। तो मैंने हाफ तल के ग्रेवी बना ली और हाफ रख दी। और बार बार मैं एक ही बात बता रही हूँ कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 500 ग्राम के अंदाज से लिख दूँगी, आप वो रेसिपी उठाना, बस तरीका यही होगा, मेथड यही होगा, पूरा इंग्रेडिएंट्स वो रहेगा और मेथड ये रहेगा। तो देखिए ऐसे फ्राई करना है, नहीं पूरे ऐसे फ्राई नहीं करना, कम से कम लेकिन 80 परसेंट आपको फ्राई करनी पड़ेगी। तो 80 परसेंट में तलने के बाद पूरा निकाल लूँगी और तल के इसे निकालना है। ज़्यादा देखिए यहाँ गैस की फ्लेम बहुत हाई नहीं रहेगी, पर मीडियम टू हाई ज़रूर रहेगी। और ऐसे करके आपको तल के निकालना है ये चिकन। मैंने अभी कुछ दिन पहले ही बिरयानी की रेसिपी डाली थी, चिकन बिरयानी की, चिकन दम बिरयानी था। तो ये मेरे घर नॉनवेज नहीं बनता क्योंकि मेरे हस्बैंड नहीं खाते हैं। तो मैं जब भी, भी अपनी बहन के घर जाती हूँ ना, तो खासकर वो लोग मुझे ही बोलते हैं बनाने को कि तुम ही बनाओ, तो बनाती हूँ। तो कोशिश करूँगी कि मैं रिकॉर्डिंग करूँ जब कभी बनाऊँगी फिर तो। लेकिन और कौन से नॉनवेज में आपको सीखना है, या मटन हो या चिकन हो या मछली हो, तो कमेंट करना, तो मैं रेसिपी ज़रूर कोशिश करूँगी पूरी मेहनत करके लाने के लिए आप लोगों के लिए। लेकिन ये मेरी मतलब मेरी बहनों की, मेरी मायके वाले की फैमिली की सबसे फेवरेट चिकन है टिक्का चिकन। वो लोग ज़्यादा इसे पसंद करते हैं, इसलिए मेरे को व्हाट्सएप पर मैसेज मिला था, तो मैं सबसे पहले आपको लगा दी हूँ, आप वहाँ से देख लेना कि इसकी रिव्यू क्या है, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। रिव्यू क्या है, ये चिकन वाकई बहुत टेस्टी लग लग। अगर कभी आपके घर ना पार्टी हो तो जैसे कि मैं तो 500 ग्राम की मेजरमेंट लिखूँगी, आप कुछ नहीं करना, उसको बस इंटू कर दें। जैसे 500 ग्राम रहेगा ना, तो जैसे दो के जी बनाना तो चार से इंटू कर दोगे तो चार के दो के जी के हिसाब से आपकी टोटल सामान निकल जाएगी। तो उतनी हर चीज़ लेके आप वैसे ही बनाना, बस मेथड ये रहेगा। क्योंकि पार्टी था तो ये ज़्यादा था तो मैं आपको हाफ क्वान्टिटी में नहीं दिखा सकी।
यानी कि 500 ग्राम में नहीं दिखा पाई। तो ये तल के रेडी हो गया है और मैं ऐसे करके टोटल निकाल लूँगी और निकाल के मैं प्लेट में रख लूँगी। पर चिकन जब भी भी तले तो बहुत ज़्यादा चम्मच इसमें नहीं लगाएँ और साइड से धीरे धीरे करके इसे तलिएगा। तल के इसे निकाल लीजिएगा, फिर इसके बाद इसकी ग्रेवी रेडी करेंगे। तो आपको मटन में या मछली में या अंडा में जो भी कुछ भी सीखना है ना तो उसके लिए मुझे कमेंट करना पड़ेगा। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी कि रेसिपी लाऊं, लेकिन मेरे घर नहीं बनता, मेरे बहनों के घर बनता है। तो देखिए मैं टोटल यहाँ तल लूँगी, तलने के बाद इसे साइड कर दूँगी। इसके बाद इसकी ग्रेवी की तैयारी करूँगी। इतनी भीड़ थी, पब्लिक थी, मतलब हल्ला हो रहा था पार्टी के घर में कि मुझे थोड़ी सी रिकॉर्डिंग रुक गई, बस रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई, कुछ भी नहीं डाली। मैं बता देती हूँ, मैंने यहाँ तेल डाला, सारे खड़े मसाले डाले, उसके बाद प्याज डाला, बस इससे ज़्यादा मैंने कुछ भी नहीं डाला है। और प्याज को गोल्डन कलर आने तक, यहाँ गैस की फ्लेम हाई है क्योंकि बहुत ज़्यादा था, गोल्डन कलर आने तक अच्छे से प्याज को भूनना है। इसके बाद में अदरक लहसुन का पेस्ट तुरंत फ्रेश मैंने बनाया था, तो अदरक लहसुन का पेस्ट में डाल दूँगी। इसके बाद इसे चला लेंगे, चला के अच्छे से इसे पकाएंगे। तो इसे भी और ढक ढक के पकाए तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है। और इस हिसाब से आपको बनाना पड़ेगा, जो मैं लिखूँगी सब उसी हिसाब से आपको बनाना पड़ेगा। तो कुछ नहीं डाली थी, बस तेल डाली थी, सारे साबुत मसाले डाली थी, उसके बाद प्याज गया, उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट गया, इसके बाद कुछ नहीं जाएगा, टमाटर की प्यूरी जाएगी। कुछ नहीं करना, टमाटर को धो के काट के कच्चे एक प्यूरी बना लेना। तो कभी भी प्याज को ढक के पकाएंगे ना तो सबसे अच्छी उसकी फ्लेवर आती है। तो ऐसे ही आप ढक ढक के पकाएंगे तो सबसे अच्छा बनेगी और कलर बहुत अच्छी आएगी। तो यहाँ देखिए मैंने यहाँ ले लिया टमाटर की प्यूरी, अब मैं यहाँ डाल दूँगी। सारा मेथड यही रहेगा, बस बनाने की तरीका सब यही रहेगी, बस जो क्वांटिटी रहेगा वो 500 ग्राम में मैं लिखूँगी। तो देखिए इसके बाद जो फ्राई करने के बाद जो मसाले बच गए थे ना, मैं सारे मसाले भी इसी में डाल दूँगी। मसाला उसमें का नहीं फेंकना, कभी भी नहीं फेंकना। जो हम लोग पूरा चिकन में दही मसाला डाल के मिला के रखे थे ना, तो टोटल फ्राई करने के बाद जो मसाले बचे थे वो इसमें मैंने डाल दिया। वो गलती से भी नहीं फेंकना, उसकी मेन फ्लेवर और टेस्ट आती है। तो फिर इसे ढक के अच्छे से कुक करना है, कम से कम जब तक पूरी तेल अच्छे से खासे ऊपर ना आ जाए तब तक इसे अच्छे से पकाना है। और एक बार मेरे तरीके से आप चिकन टिक्का ज़रूर बनाना और बना के कमेंट भी करिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो इसे बीच बीच में मैं चला रही हूँ और बीच बीच में चलाने के बाद ना अगर आपको लगे कि थोड़ी सी जल रही है, ऐसे तो तेल इतना है कि जलेगा नहीं, तो थोड़ी सी गर्म पानी डाल दीजिए। और आखिरी में ग्रेवी के लिए आप गर्म पानी ही इस्तेमाल करना तो सबसे बेस्ट रहेगा, वो सबसे अच्छा रहता है, कुछ भी नहीं जाएगा। लास्ट में ना आप अमूल क्रीम ज़रूर डालना, लो फैट की अमूल क्रीम आती है वो ज़रूर डालना। इसके बाद देखिए चिकन जो मैंने फ्राई किया था वो डाल दी क्योंकि मेरे मसाले रेडी हो गए थे। तो चिकन डालने के बाद इसमें कम से कम मैं और इसे कुक करूँगी पाँच से छः मिनट।
यहाँ पाँच से छः मिनट कुक करूँगी और उसके बाद मैं यहाँ पानी डाली, पर गर्म पानी डाली उसी थाली में से डाल के, ताकि मसाले बस इसमें आ जाए। मेन होती है चिकन की, चाहे कोई भी सब्ज़ी की ग्रेवी की टेस्ट मेन वही होते हैं और कुछ भी नहीं। तो फ्रेंड प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि ये चिकन टिक्का आपको कैसी लगी। और कोई नॉन वेज में रेसिपी सीखना है तो उसके लिए भी कमेंट करिएगा। और please please like share subscribe करना नहीं भूलिएगा। और नेक्स्ट रेसिपी क्या सीखना है ये भी कमेंट करिए। अगर आपको बेकिंग सीखना है तो बेकिंग का भी कमेंट करिएगा, अगर कुकिंग सीखना है तो कुकिंग का भी कमेंट करिएगा। इसके बाद मैंने यहाँ क्या किया था ना कि तीखा थोड़ा कम था तो तीखा बढ़ाना था ना, तो मैं ग्रीन चिली दस बारह स्लाइस करके डालना, स्लाइस करके डालिएगा ग्रीन चिली, हो सके तो लास्ट में ही डालिए, मैं लास्ट में डालना पसंद करती हूँ। और यहाँ लास्ट में जाएगी कसूरी मेथी, इसे भी क्रश करके, क्योंकि गरम गरम रहते उसे ठंडा करिए, फिर कसूरी मेथी डालिए। और गैस बंद करने से दो मिनट पहले यहाँ मैंने एक पैकेट लो फैट की क्रीम, अमूल क्रीम मैंने डाल दिया, पर हिला के मिक्स करके गैस बंद करने से पहले, बस एक मिनट पहले। इसके बाद कुछ नहीं करेंगे, मिक्सिंग देंगे। मिक्सिंग देने के बाद एक मिनट कुक करेंगे और ढक्कन लगा के ढक्कन इसे छोड़ देंगे। तो ये हमारी फाइनली हो गई चिकन टिक्का ग्रेवी बनके रेडी। तो कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसे मिली। तो चलिए फ्रेंड, कल फिर मिलते हैं इसी टाइम पे नई रेसिपी नई वीडियो के साथ में। तो thank you friend, कल फिर मिलते हैं इसी टाइम पे।